Hello friends, Madhumita little kitchen में welcome. मैं हूँ मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैंने शेयर कर रही हूँ बीन्स का रेसिपी। ऐसे हम लोग नॉर्मली बीन्स का ग्रेवी का सब्जी बनाते, ऐसा फिर सूखी भाजी, लेकिन मैंने आज खास कुछ इंग्रेडिएंट्स डाल के इतना बढ़िया सा बीन्स का रेसिपी शेयर करूँगी। मतलब ये सूखी भाजी, बीन्स का सूखी भाजी परफेक्ट टेस्ट के साथ परफेक्ट देखने में लगेगा, खाने में रियली बहुत ही टेस्टी होगा। खास कुछ इंग्रेडिएंट्स डाल के ये वाला रेसिपी शेयर करूँगी तभी इसका टेस्ट इतना बढ़िया सा परफेक्ट आएगा। जो लोग बीन्स खाना पसंद नहीं करते हैं वो लोग भी आज से बीन्स खाना शुरू कर देंगे। बीन्स का ये सूखी भाजी बनाने के लिए ज़्यादा टाइम बिल्कुल ही नहीं लगेगा। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नई है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर ये बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। ये बीन्स का सूखी भाजी बनाने के लिए सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज लिया और लिया एक आलू। और दिखाती हूँ मैंने खास जो इंग्रेडिएंट्स है वो है बीन्स। यहाँ पे 250 ग्राम्स मैंने बीन्स को अच्छी तरह से धो के ऐसे ही बड़े बड़े टुकड़े में काट लिया। थोड़ा सा बड़ा ही काटी हूँ ताकि फ्राई करने के बाद बहुत ही नरम हो जाता है, तो थोड़ा सा बड़ा टुकड़ा में काट लिया। अब मैंने पैन में डाल देती हूँ सरसों का तेल। यहाँ पे एक चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल दिया। आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल हम लोग खाते हैं, रियली इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। अब मैंने डाल देती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी जीरा और डालूंगी यहाँ पे थोड़ी सी ग्रीन चिली। आप चाहे तो ड्राई चिली भी डाल सकते हैं, मैं डाल देती हूँ दो यहाँ पे ग्रीन चिली। जीरा और ग्रीन चिली को थोड़ा सा भून लेती हूँ, उसके बाद मैंने दूसरा इंग्रेडिएंट्स डालूंगी। अच्छी तरह से जीरा भूनने के में क्या है, जीरा का जो फ्लेवर है बहुत ही मस्त आता है। अब मैंने डाल देती हूँ पहले प्याज। प्याज को थोड़ा सा होने देती हूँ। प्याज को पहले थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लेती हूँ। एक ही साथ में अगर आलू बीन्स डाल देंगे तो क्या होगा, प्याज अच्छी तरह से फ्राई नहीं होगा। इसमें क्या होगा, एक कच्चा स्मेल आता है प्याज में, तो इसीलिए पहले प्याज को थोड़ी सी भून लेती, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद मैंने दूसरा वेजिटेबल्स डालूंगी। तो कम से कम ये प्याज को एक मिनट तक पका लीजिए, मतलब फ्राई कर लीजिए, उसके बाद ही दूसरा सब्जी डालना है। ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज हो रहा है और अच्छी तरह से ये फ्राई हो रहा है। इसमें इसका क्वांटिटी भी थोड़ी सी कम हो गया। अब मैंने डाल देती हूँ प्याज के साथ ही जो आलू काट के रखी थी पहले आलू को भी डाल देती हूँ, उसके बाद मैंने डालूंगी दूसरा इंग्रेडिएंट्स। आलू और प्याज को थोड़ी देर तक तो पका लेती हूँ, मतलब अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। आलू पकने में भी थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि बीन्स इसमें थोड़ा सा सॉफ्ट है, तो इसीलिए आलू और प्याज को पहले पका लेती हूँ, मतलब थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, उसके बाद ही बीन्स डालेंगे। आलू के साथ ही अगर बीन्स डाल देंगे तो क्या होगा, बीन्स के अंदर से पानी निकलेगा और आलू अच्छी तरह से फ्राई नहीं होगा। इसी तरीके की एक एक टिप्स फॉलो करेंगे तो ये वाला जो बीन्स का सूखी भाजी बनेगा रियली बहुत ही परफेक्ट बनेगा। ये देखिए प्याज और आलू को थोड़ी देर तक तो अच्छी तरह से फ्राई कर रही हूँ। प्याज भी बहुत बढ़िया सा फ्राई कर रहे और आलू भी थोड़ा सा पक रहे। अब मैंने डाल देती हूँ बीन्स। तो एक साथ में पूरा वेजिटेबल जैसे आलू, प्याज और ये बीन्स एक साथ में नहीं डालना है।
पहले प्याज को बढ़िया सा भून लेना है, उसके बाद आलू डालना, उसके बाद ही बीन्स डालना। अब मैंने इसको मिला लेती हूँ और थोड़ी देर तक तो पका लेंगे। मतलब पहले अभी ढक के नहीं पकाऊँगी, बिना ढक के कम से कम दो से तीन मिनट तक मैंने इसको पका रही हूँ। ये बीन्स का सूखी भाजी बनाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन खास ये वाला टिप्स फॉलो करके बनाएंगे तो सब्जी भी बहुत ही मस्त बनेगा। अब मैंने एक ही साथ में डाल देती हूँ थोड़ी सी नमक और डालूंगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर। पहले नमक और हल्दी पाउडर डालने से क्या होगा, ये सब्जी के अंदर फ्लेवर चला जाएगा, मतलब ये नमक और हल्दी का परफेक्ट इसका टेस्ट आएगा। अच्छी तरह से और थोड़ी देर इसको भून लेती हूँ। देखिए मैंने बिना ढक के पका रही हूँ, रियली बहुत ही परफेक्ट इसका टेक्सचर आएगा। अगर ढक के पकाएंगे तो इतना बढ़िया सा नहीं होगा, मतलब एक के साथ एक चिपक जाएगा। अब मैंने ढक के पकाती हूँ। अभी ढक के पकाने से क्या होगा, सब्जी बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। दो से तीन मिनट के बाद मैंने दिखाते हूँ, ये देखिए धीरे धीरे सब्जी सॉफ्ट हो रहा है। लेकिन कोशिश कीजिए पहले बिना ढक के पकाने से फ़ायदा ये होगा, सब्जी बहुत ही बढ़िया सा रहेगा, मतलब एक के साथ एक चिपक नहीं जाएगा। और ढक के पकाने से क्या होगा, इसके अंदर से पानी निकलेगा और इतना बढ़िया सा परफेक्ट नहीं बनेगा। ये देखिए अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अब मैंने डालती हूँ यहाँ पे, ये ठंडी के मौसम में मिलता है मटर, ये ऑप्शनल है, चाहे तो डाले ऐसा फिर ना डाले, लेकिन डालने से क्या होगा, ये बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी बनेगा और हेल्दी भी बनेगा। बच्चे ऐसा ही नॉर्मली बीन्स या मटर खाते नहीं, मेरे बच्चे तो खाते नहीं, तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कुछ नया ट्राई करने के लिए। इसी तरह के अगर एक साथ में मतलब बीन्स, मटर, आलू, प्याज सब कुछ रहेंगे और बहुत बढ़िया सा मस्त फ्लेवर भी कैसे आएगा वो मैंने बाद में बताती हूँ, लेकिन इसी तरह की बनाएंगे तो बच्चे भी पसंद करेंगे। अब मैंने डालती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि मैंने पहले ग्रीन चिली डाली हूँ। अब मैंने डालती हूँ थोड़ी सी यहाँ पे जिंजर पाउडर। जिंजर पाउडर अगर है तो डालिए, ऐसा फिर ग्रेटेड जिंजर भी डाल सकते हैं, लेकिन जिंजर पाउडर ज़रूर डालना। आप डाल देते हो मैंने यहाँ पे खास चीज़ टमाटर पाउडर, टमाटर पाउडर, ये जिंजर पाउडर, अब डाल दिया मैंने थोड़ी सी धनिया जीरा पाउडर। सब फ्लेवर रियली बहुत ही मस्त लगेगा। कच्चा वाला टमाटर यूज़ करेंगे तो क्या होगा, ये इतना बढ़िया सा नहीं बनेगा क्योंकि छिपक जाएगा। अच्छी तरह से फ्राई होने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन इस मसाला का जो फ्लेवर है इस सब्जी के अंदर आना चाहिए, तो इसीलिए ये सब मसाला डाल के सब्जी के अंदर और थोड़ी देर तक मैंने पकाती हूँ, दो से तीन मिनट, लेकिन ढक के नहीं पकाएंगे। और एक बार मैंने बताती हूँ, ऐसे टमाटर यूज़ करेंगे तो क्या होगा, टमाटर अंदर से पानी निकलेगा और इतना बढ़िया सा परफेक्ट नहीं बनेगा। तो इसीलिए कोशिश कीजिए ऐसा ही सूखा मतलब ड्राई मसाला यूज़ करना। ये वाला बीन्स का सूखी भाजी में ये जिंजर पाउडर, ये टमाटर पाउडर, धनिया जीरा पाउडर रियली बहुत ही मस्त और परफेक्ट लगेगा, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। और मैंने कुछ इंग्रेडिएंट्स डालूंगी, लेकिन पहले थोड़ी देर तक तो इसको पका लेती हूँ। ये देखिए धीरे धीरे इसका क्वांटिटी बहुत ही कम हो गया और परफेक्ट ही बन रहे। ढक के अगर पकाते तो इतना बढ़िया सा परफेक्ट नहीं बनता। इसमें क्या होगा, बहुत बढ़िया सा बीन्स फ्राई हो रहा है, रियली बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगा।
आलू तो ऑलरेडी बहुत बढ़िया सा सॉफ्ट हो गया और ये देखिए बीन्स भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अब मैंने इसके साथ डालूँगी खास इंग्रेडिएंट से ये खसखस। खसखस यानी पॉपी सीड। रियली देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा और खाने में ये पॉपी सीड बहुत ही टेस्टी लगता है। ऊपर से थोड़ा सा डाल देती हूँ हरा धनिया, ताज़े हरे धनिया। ये पॉपी सीड, ताज़े हरे धनिया और दूसरा जो मैंने मसाला डाली थी रियली सबसे अलग लगेगा ये बीन्स का सूखी भाजी का सब्जी। जो खाना नहीं पसंद करते हैं वो भी खाएंगे, देखने में इसका खाना पसंद करेंगे। अच्छी तरह से सब इंग्रेडिएंट्स की मिला लेती हूँ। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा देखने में लग रही है, खाने में इससे भी टेस्टी होगा।
चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, ऐसा फिर कोई ट्रैवल में जा रही ये वाला सब्जी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि मैंने इस वाला सब्जी मतलब ये बीन्स का सूखी भाजी बनाने के लिए बिल्कुल पानी का यूज़ नहीं किया। तो आराम से आप कोई ट्रैवल्स में जा रही है तो ये लेके जा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। Bye bye.